अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा खान और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल Aaysha Ka Kitchen। आज 15 अगस्त है। आज की तारीख भारतीय इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण है। आज हमारा देश आज़ाद हुआ था। आप सभी को आज़ादी का दिन मुबारक हो। तो आज के स्वतंत्रता दिवस पर मैंने बनाया है Tricolour Dhokla. इसके लिए मैंने ये सूजी ली है, 200 ग्राम सूजी है। इस सूजी में हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद हम इसमें 2 छोटे चम्मच शक्कर डालेंगे। शक्कर डालने के बाद आधा चम्मच मीठा सोडा डालेंगे। मीठा सोडा, नमक और शक्कर डालने के बाद हम इसमें खट्टा दही डालेंगे। एक साथ काफ़ी सारा दही नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा दही डालें और इसे अच्छे से मिक्स करें। ये ढोकला बहुत टेस्टी बनता है और बनाना भी आसान है। और जब आप ये Tricolour Dhokla आज के दिन बनाएंगे तो न सिर्फ खाने में अच्छा लगेगा बल्कि देखकर भी आपको बहुत खुशी होगी। तो आज के दिन आप ये डिश ज़रूर ट्राई करें। मेरी रेसिपी आपको कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट्स ज़रूर करें। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। आप Aaysha Ka Kitchen में क्या देखना चाहते हैं ये भी बताएं। आपकी पसंद की डिश भी इंशाल्लाह बनेगी। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरा चैनल देख रहे हैं तो please subscribe my channel Aaysha Ka Kitchen। हमें ढोकले का बैटर इस तरीके से बनाना है। अब हम इसे 2 से 3 घंटे के लिए ढककर रख देंगे। 2-3 घंटे के बाद मैं देख रही हूँ हमारा बैटर अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। हम Tricolour Dhokla बना रहे हैं तो हम इसे 3 भागों में डिवाइड करेंगे। ये एक हिस्सा मैंने अलग कर लिया है, इसमें मैं Green कलर मिक्स कर रही हूँ। फूड कलर की जगह पर हम सब्जी भी ऐड कर सकते हैं, जैसे मटर, पालक, इससे भी Green कलर आ जाएगा। बहुत ज़्यादा कलर नहीं लेना है। कलर अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। इस कढ़ाई में हम थोड़ा सा पानी लेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं लेना है। इस प्लेट में हम ऑयल लगा देंगे, कोई भी कुकिंग ऑयल हम ले सकते हैं। ऑयल को अच्छे से प्लेट में फैलाना है, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लेना, बहुत थोड़ी सी ऑयल में भी हमारा काम हो जाएगा। ब्रश से भी आप लगा सकते हैं, मैं हाथ से लगा रही हूँ, जैसा आप लगाना चाहें लगा दें। अब हम इसमें Green जो हमने बैटर तैयार किया है इसे डाल देंगे, इसे अच्छे से फैला देंगे और अब हम इसे स्टीम देंगे। हमें इसे 4 से 5 मिनट के लिए धीमी आंच पर ढककर रखना है।
लगभग चार मिनट के बाद मैं देख रही हूँ, ये जो हमारी Green लेयर है, ये अच्छे से सेट हो चुकी है। इसके सेट होने के बाद हम इसमें जो हमने White बैटर अलग करके रखा था, उसे डाल देंगे। इसे भी हमें अच्छे से फैला देना है। तीनों लेयर इक्वल रखें। इसे भी हम तीन से चार मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। अब जो तीसरा हिस्सा हमने अलग करके रखा था, इसमें हमें ऑरेंज कलर मिक्स करना है। बहुत ज़्यादा कलर नहीं लेना है। इसे भी हम खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। जब भी आप ढोकला बना रहे हैं, ढोकले के बैटर को हम जितना अच्छे से फेंटेंगे, हमारा ढोकला उतना सॉफ्ट बनेगा। ऑरेंज कलर भी हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। लगभग चार मिनट के बाद हम देख रहे हैं, हमारी जो White लेयर है, ये भी अच्छे से सेट हो गई है। इसके ऊपर अब हम ये ऑरेंज लेयर लगा देंगे। ऑरेंज बैटर को भी हमें अच्छे से फैलाना है। रिपब्लिक डे या Independence Day पर जब हम ये Tricolour Dhokla बनाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा खाने में भी और देखने में भी। घर आए मेहमान इसे देखकर ही खुश हो जाएंगे। लगभग चार मिनट के बाद मैंने इसे चेक किया है, ये अच्छे से सेट हो गया है। कोई भी चम्मच या चाकू डालकर इसे चेक करें, बिल्कुल साफ़ सुथरा ही निकला है। हमारे ढोकला अच्छे से सेट हो चुका है। इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने पर ही हमें इसके पीस कट करना है। मन चाहे शेप में हम इसे कट कर सकते हैं। ढोकला के पीस कट करने के बाद इस पैन में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लेंगे। इस ऑयल में हमें राई को फ्राई करना है। राई के बाद हम इसमें हरी मिर्ची और कड़ी पत्ता फ्राई करेंगे। कड़ी पत्ता और हरी मिर्ची के अच्छे से फ्राई हो जाने के बाद हम इस तड़के को ढोकले पर डाल देंगे। आधा डालेंगे। आधा डालने के बाद हम इस ढोकले को टर्न करेंगे और बचा हुआ तड़का इस Green लेयर पर भी डाल देंगे। आप देखते हैं हमारा ढोकला कैसा बना है। माशाल्लाह, देखिए क्या मस्त नज़र आ रहा है। इस ढोकले को हम किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, चाहे तो हम इसे दही के साथ भी खा सकते हैं। दही के साथ अगर हम सर्व कर रहे हैं तो ताज़ा दही लेंगे, दही को अच्छे से फेंट लेंगे।
दही को अच्छे से फेंट लेने के बाद हम इसमें पिसी हुई शक्कर डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग शक्कर ले लें, अगर ज़्यादा मीठा खाना चाहते हैं तो ज़्यादा शक्कर भी ले सकते हैं। नमक डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें चाट पाउडर डालेंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही चटपटा सा दही कंप्लीट है। दही के साथ ढोकले को सर्व करें। अगर चटनी बनाना चाहें तो चटनी भी बहुत आसानी से बन जाएगी। इस कढ़ाई में हम थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लेंगे। ऑयल के गर्म होने के बाद हम इसमें लहसुन फ्राई करेंगे। लहसुन के फ्राई होने के बाद हम इसमें सौंफ फ्राई करेंगे। सौंफ के फ्राई होने के बाद हम इसमें हरी मिर्ची फ्राई करेंगे। हरी मिर्ची के साथ हम कड़ी पत्ता भी डाल देंगे। हरी मिर्ची को अच्छे से फ्राई कर लेंगे, इसको ज़्यादा डार्क नहीं करना है। हरी मिर्ची का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें सिके हुए सींग दाने डाल देंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, गैस बंद कर देंगे और मिक्सर के जार में अब हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे। इस चटनी को हम न सिर्फ ढोकले के साथ, पकोड़े के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी खाए, बहुत टेस्टी लगती है। इसमें हम नमक डालेंगे और शक्कर डालेंगे। शक्कर हमें तीन से चार छोटे चम्मच लेना है। नमक शक्कर डालने के बाद हम इसमें लेमन जूस ऐड करेंगे और हरा धनिया ऐड करेंगे। हरे धनिया को अच्छे से वॉश कर लें। इसमें हम आइस क्यूब डालेंगे। आइस क्यूब डालने से हमारी चटनी का कलर हरा रहेगा और ये हमारी चटनी कंप्लीट है। है ना बहुत आसान तरीका ग्रीन चटनी बनाने का। अब इस ढोकले को हम इस चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, चटपटे दही के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आप ये दोनों ना लेना चाहें तो इसे टमाटर सॉस के साथ भी खाया जा सकता है। तो आज का ये ब्रेकफास्ट आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स करिएगा। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। Happy Independence Day.